कि प्यार झूठा सही दुनिया को दिखाने आजा, तू किसी और के मिलने के बहाने आजा। ओ आजा रात के आजा, ओ एक घंटा रे और भग जा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर। दोस्तों, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि नशा इंसान का पैसा और सेहत दोनों चीज़ बर्बाद करती है, लेकिन कभी-कभी इंसान अपनी लाइफ में नशे के कारण कुछ ऐसा कर बैठता है कि जिसके कारण से उसकी इज्जत को भी बहुत ज़्यादा धब्बा लगता है। अपनी आज की इस वीडियो में आप लोग देखेंगे कुछ ऐसे ही वीडियो फुटेज को जिसमें लोग नशे में ऐसी ऐसी हरकत कर जाते हैं कि जिसका उन्हें बाद में शायद बहुत ज़्यादा पछतावा होता होगा। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। नंबर एक, एक समय था कि जब पापा के शेर ही पिया करते थे, लेकिन आजकल पापा की परियां भी खूब पीती हैं और जब पीती हैं तो जम करके बवाल काटती है। जयपुर के इस वीडियो में आप लोग देख सकते हैं कि किस प्रकार से एक लड़की ने नशे की हालत में बीच सड़क पर गाड़ी रोक रखी है। ये लड़की बीच सड़क पर गाड़ी रोक करके लोगों से झगड़ा करती है और लोगों को गाली देने लगती है। नशे की हालत में महिला के अंदर का मॉडल भी जागृत हो जाता है और ये महिला कार पर ही पोज देने लगती है। नंबर दो, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि पीने के बाद हर इंसान अपने आप को शेर समझने लगता है। ऐसे में इंसान किसी से भी टकरा सकता है और ये वीडियो शायद उसी का जीता जागता उदाहरण है। इस वीडियो में आप लोग साफ तौर पर देख सकते हैं कि कैसे एक आदमी शराब के नशे में मगरमच्छ के इतने पास चला जाता है। वो तो शुक्र था कि इस इंसान की किस्मत बहुत अच्छी थी, नहीं तो इस इंसान के साथ क्या हो सकता था। आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं। चलिए अब आपको मिलाते हैं आज के हमारे कुंगफू मास्टर से। जी हाँ, ब्रूसली और जैकी चैन नहीं, बल्कि आज के हमारे कुंगफू मास्टर हैं ये दोनों लोग। जी हाँ, चंगू और मंगू, ये दोनों लोग शराब के नशे में इतने टूल हो जाते हैं कि बीच सड़क पर ही कुंगफू करने लगते हैं। वो तो शुक्र होता है कि एक आंटी आकर के इन दोनों की लड़ाई छुड़ा देती है, नहीं तो ये जनाब यहाँ पर ऐसे ऐसे स्टेप दिखाने वाले थे जिन्हें देखने के बाद आप लोगों का रिएक्शन कुछ ऐसा होता। नंबर चार, नशे की हालत में धुत ये महिला पुलिस वालों को कॉल करके अपने पति की शिकायत कर देती है और जब पुलिस आती है और महिला से कॉल करने का कारण पूछती है तब आप लोग ही सुनिए कि ये महिला क्या कहती है।
क्या नाम है तुम्हारा?
राजी और वैसे कंप्यूटर पे राजकुमारी।
फोन किए थे तुम सौ नंबर में?
है?
एक सौ बारह नंबर पर फोन किए थे तुम?
हाँ, एक सौ बारह नंबर पे मैंने कॉल किया था धनीराम के वजह से।
क्या बात हो गई?
क्यों यह बात हो गई कि धनीराम कह रहा मेरे साथ पर मैं छोड़ छुट्टी दे चुकी हूँ, मैं उसके साथ नहीं पढ़ सकती।
देखो तो कितनी सर ऐसी बातें।
अब क्या चाहती हो?
अब मैं इसको तलाक चाहती हूँ। झूठा सही दुनिया को दिखाने आजा, तुम किसी और के।
नशे की हालत में ये महिला भूल जाती है कि आखिरकार इसने अपने चेहरे पर कैसा मेकअप किया है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, क्योंकि खुशियां हमेशा बांटने से बढ़ती है। नंबर पाँच, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि शराब पी करके गाड़ी चलाना कानून का उल्लंघन माना जाता है, लेकिन शराब पी करके भैंसे पर यात्रा करना कानून का किसी भी प्रकार से उल्लंघन नहीं है। और ये जनाब शायद इस बात को बहुत अच्छे से जानते थे। वो तो शुक्र था कि भैंसा भी अच्छे मूड में था जिसने इन्हें अपने ऊपर सवारी करने दी, नहीं तो भैंसा इन अंकल की क्या हालत बनाता, आप लोग अच्छे से समझ सकते हैं। दोस्तों, आप लोगों को सबसे अच्छी फुटेज कौन सी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।